क्या आप भी PCOD की परेशानी से जूझ रहे हैं? दवाई खाते खाते आप थक गए हैं, फिर भी आपका वज़न है वो कम नहीं हो रहा है, सिर के जो बाल हैं वो आधे रह गए हैं और इन सभी बातों से आपको बहुत डिप्रेशन हो रहा है। तो आइए जानते हैं कि इलाज चलते आप वो कौन सी गलतियां कर रहे हैं जिसकी वजह से PCOD कंट्रोल नहीं हो रहा है। नमस्कार, myUpchar से मैं Dr. Archana Nirula हूँ। आप जानते हैं कि जो बीमारी का नाम आपकी दादी या नानी जानती भी नहीं थी, आज ये PCOD की बीमारी हमारे देश में हर पाँच में से एक महिला या लड़की को है। और ये क्यों है? क्योंकि अगर आप सोचते हैं कि आप दवाई खाते रहेंगे और PCOD ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि दवाई खाते खाते आप प्रोसेस और पैकेज फूड भी खा रहे हैं, यानी वो खाना जो आपके घर की रसोई में ताज़ा नहीं बना है। अगर आप मैदा युक्त खाना खाते रहेंगे, जैसे pizza, pasta, Maggi, momos, chips, या चीनी युक्त खाना खाते रहेंगे, यानी केक्स, पेस्ट्री, सफ़ेद चावल, बिस्किट, तो आपकी PCOD की परेशानी कैसे जाएगी? यानी केवल दवाई खाने से ये कंट्रोल नहीं हो सकती हैं, क्योंकि ये जो सारा खाना है ये आपके शरीर में अंदर जाकर गंध पैदा करता है और इससे आपके हॉर्मोन्स का बैलेंस जो है वो और ज़्यादा बिगड़ता है। तो अगर आप दवाइयाँ ले रहे हैं और फिर भी आप इस तरह का खाना खा रहे हैं तो आप गलती कर रहे हैं और इसी कारण आपका PCOD जो है वो कंट्रोल में नहीं आ रहा। तो आपको क्या करना है, आपको पौष्टिक आहार लेना है जिसमें सब्जियां और फ्रूट्स की मात्रा ज़्यादा हो। PCOD का दूसरा दुश्मन है कुर्सी। कुर्सी यानी आलसपन। अगर आप दिन भर कुर्सी पर ही बैठे रहेंगे, चाहे आप लैपटॉप के सामने बैठें, चाहे आप टीवी के सामने बैठें, खाने की मेज़ पे बैठें या आप बिस्तर पे सोएं, अगर आप कोई एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो आपके शरीर का मेटाबॉलिज्म जो है वो स्लो हो जाएगा, आपके सेल्स को ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा, जो भी आप खाना खाएंगे वो सही से पचेगा नहीं, यानी डाइजेस्ट नहीं होगा और ये फैट में बदल जाएगा। ये फैट आपके शरीर के कई हिस्सों में जम जाएगा, आपके लिवर में भी जम सकता है, जिसकी वजह से आपको फैटी लिवर होगा, जिसकी वजह से आपको ओबेसिटी यानी मोटापा भी होगा और दवाई खाते हुए भी आपकी PCOD की परेशानी जो है वो जड़ से नहीं ख़त्म होगी। तो आपको क्या करना है, आपको रोज़ाना 40 मिनट के लिए रेगुलरली एक्सरसाइज करनी है। एक्सरसाइज आप कोई भी कर सकते हैं, आप जिमिंग कर सकते हैं, आप योगा के आसन कर सकते हैं, आप वॉकिंग कर सकते हैं, आप जॉगिंग भी कर सकते हैं। जो तीसरी गलती महिलाएं अक्सर करती हैं वो ये है कि वो दिन में ज़्यादा अंदर रहती हैं। अंदर रहने से आपके स्किन में सूर्य की किरणें जो हैं वो टच नहीं कर पाती, जिसकी वजह से विटामिन डी की मात्रा आपके शरीर में, आपके ब्लड में कम रहेगी।
देखा गया है कि पचासी प्रतिशत महिलाएं जिनको PCOD है उनके अंदर विटामिन डी की मात्रा कम होती है। अगर विटामिन डी की मात्रा कम रहेगी तो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है वो बढ़ जाएगा, एएमएच हार्मोन भी बढ़ता है, जो PCOD का एक बहुत बड़ा लक्षण है। उसके साथ-साथ आपकी ओवरी में सिस्ट भी ज़्यादा बनेंगे। तो अगर आप PCOD का ट्रीटमेंट ले रहे हैं और PCOD बिल्कुल ठीक नहीं हो रहा है तो आपके शरीर में विटामिन डी की मात्रा कम होगी। आपको क्या करना है कि आपको रोज़ाना आधे घंटे के लिए घर से बाहर धूप में रहना है ताकि आपके शरीर में विटामिन डी का निर्माण हो सके। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और आपको लाभ भी देगा। अगर आपको ये पसंद आया तो हमारा चैनल myUpchar लाइक करें और सब्सक्राइब करें। अगर इस वीडियो से संबंधित आपको कोई भी सवाल पूछना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। और अगर आपको हमारे डॉक्टरों से बात करनी है तो myUpchar की ऐप को डाउनलोड करके अपना सवाल पूछें। myUpchar के डॉक्टर्स आपकी मदद ज़रूर करेंगे।